Welcome in learning at जिजवेस्टाई learning at जिजवेस्टाई के इस अनोखी कक्षा में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे कि Computer में हिंदी में कैसे लिख सकते हैं। हमें hindi typing नहीं आती है, फिर भी हम Computer में इजी तरीके से बहुत ही आसानी से हिंदी में लिख सकते हैं। तो आइए जानते हैं। इसके लिए आपको एक छोटा सा सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है google input tools। तो यहाँ पे क्लिक कीजिए और गूगल के सर्च बार में टाइप कीजिए Google, G double O G L E Google, उसके बाद input tools, ठीक है। google input tools टाइप करने के बाद एंटर प्रेस कीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये आ जाएगा W W Google dot com input tools, ठीक। तो इसको ओपन कर लीजिए यहाँ से। उसके बाद यहाँ पे क्लिक कीजिए ऑन विंडो, देख सकते हैं आप यहाँ पे जो है टैब बने हुए हैं, तो यहाँ पे क्लिक कीजिए ऑन विंडो में, ठीक है। यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। चलिए क्लिक करते हैं। उसके बाद देखिए अगर आप इंग्लिश से हिंदी में लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे देखेंगे बहुत सारे लैंग्वेज जो है इसके अंदर दिए गए हैं, देख सकते हैं आप यहाँ पे बहुत सारे लैंग्वेज दिए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ से जो है आप कर सकते हैं बहुत ईजी तरीके से। ये जितने भी लैंग्वेज दिए हुए हैं यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक। बस यहाँ पे टिक करके और यहाँ पे सेलेक्ट करके और इस तरह से जो है हिंदी में टाइपिंग कर सकते हैं आप। उसका इंग्लिश लिखेंगे और हिंदी वो खुद से खुद आपको बना के देता जाएगा। और इसके लिए इंटरनेट कनेक्शन की भी आवश्यकता नहीं है, ये बिना इंटरनेट कनेक्शन के भी काम करता है। तो आइए इसको डाउनलोड करते हैं। चलिए मैं हिंदी यहाँ पे डाउनलोड कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ हिंदी पे टिक किया, ठीक है। उसके बाद यहाँ I agree the Google terms of service, ठीक है, यहाँ पे टिक कर दीजिए हिंदी पे, ठीक है। यहाँ पे हिंदी भाषा ले लिया मैंने कि मैं हिंदी में लिखना चाहता हूँ Computer में, और उसके बाद यहाँ पे टिक कर दिया I agree पे, और उसके बाद डाउनलोड बटन पे क्लिक कर दीजिए। तो देखिए ये यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे जो ये डाउनलोड हो रहा है। डाउनलोड होने के बाद यहाँ पे डबल क्लिक करके इसको ओपन कर सकते हैं, या अपने Computer में जाके फिर डाउनलोड फोल्डर में जा सकते हैं। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ से मिल जाएगा ये आपको। Computer को ओपन कर लीजिए और उसके बाद यहाँ डाउनलोड फोल्डर में जब आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा google input tool, ठीक है। यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे डाउनलोड होके आ चुका है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ से डबल क्लिक कीजिए इसको, उसके बाद इसको रन करा दीजिए, ठीक है, और ये आपके Computer में इंस्टॉल होने के लिए आ जाएगा।
इंस्टॉल होते समय इंटरनेट कनेक्शन की आवश्यकता होगी आपको, तो इंटरनेट ऑन रखिए। उसके बाद येस पूछा जाएगा, येस पे क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। और इसको इंस्टॉल होते समय बस इंटरनेट कनेक्शन की आवश्यकता है। उसके बाद आप इसको बिना इंटरनेट कनेक्शन के भी यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही आसान टूल है, बहुत ईजी तरीके से आप इसमें टाइपिंग कर सकते हैं। तो देखिए ये जो है डाउनलोड हो रहा है, ये Computer में इंस्टॉल होना शुरू हो गया, ठीक है। देखिए ऑनलाइन इंस्टॉल हो रहा है ये, बस इसका छोटा सा सेटअप डाउनलोड होता है, बाकी ये ऑनलाइन इंस्टॉल हो जाता है और उसके बाद ऑफलाइन काम करता है, उसके लिए इंटरनेट की आवश्यकता नहीं होती है। तो देखिए ये जो है इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गया, देख सकते हैं आप यहाँ पे दे दिया। उसके बाद यहाँ से इसको क्लोज कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद चलिए हम किसी में टाइप कर लेते हैं, जैसे हम यहाँ पे वर्ड की फाइल खोल लेते हैं। चलिए अब यहाँ पे मैं आपको टाइप करने के लिए बताता हूँ। देखिए टाइप कैसे करना है, अपने कीबोर्ड में ऑल्ट के साथ शिफ्ट बटन दबाइए और उसके बाद यहाँ पे हिंदी लिखने के लिए आ जाएगा, ठीक है। ऑल्ट के साथ शिफ्ट दबाइए, उसके बाद देखिए यहाँ पे ये जो है ये आ चुका है। यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए ये जो है ये हिंदी का आपका जो है फॉन्ट आ चुका है, ठीक है। तो हिंदी में आप टाइप कर सकते हैं। इसको यहाँ पे साइड में कोने में यहाँ पे रख दीजिए, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे लिखिए, जैसे मैं लिखता हूँ यहाँ पे Computer, ठीक है। Computer लिखने के बाद यहाँ पे स्पेस दीजिए, ये हिंदी में हो जाएगा। देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे लिखा लैपटॉप, ठीक है। तो देखिए स्पेस देते हैं ये हिंदी में हो गया इस तरह से। उसके बाद फिर से अगर आप इंग्लिश में लिखना चाहते हैं तो फिर से अपने कीबोर्ड में ऑल्ट के साथ शिफ्ट प्रेस कर दीजिए, फिर से देखिए इंग्लिश में हो गया। अगर आप कीबोर्ड से ऑल्ट के साथ शिफ्ट दबा के यूज़ नहीं कर पा रहे तो देखिए अपने Computer में यहाँ पे राइट साइड में देखिए यहाँ पे दिया हुआ है इंग्लिश, यहाँ पे क्लिक करके हिंदी ले सकता है या इंग्लिश ले सकते हैं। जैसे अभी इंग्लिश है, हिंदी लेना चाहें आप तो ये हिंदी पे क्लिक कर दीजिए, देखिए ये हिंदी हो गया। अब यहाँ पे लिख के देखिए Computer, तो देखिए ये जो है हिंदी में लिख रहा है। उसके बाद फिर से इंग्लिश करना है तो फिर से माउस लेके जाइए यहाँ पे और उसके बाद यहाँ पे इंग्लिश पे क्लिक कर दीजिए, तो देखिए ये जो है इंग्लिश हो गया। अब यहाँ पे टाइप करते हैं लैपटॉप, उसके बाद स्पेस दीजिए तो इंग्लिश में है, ठीक है। तो इस तरह से आप google इनपुट टूल के मदद से बहुत ही आसानी से हिंदी में टाइपिंग कर सकते हैं अपने Computer में।
और भी वीडियो ट्यूटोरियल देखने के लिए और सीखने के लिए लर्न इन एच का ये यूट्यूब चैनल है। यहाँ पे क्लिक करके इस रेड कलर के बटन पे क्लिक करके इसको यहाँ से सब्सक्राइब कर लीजिए। या अगर आप इसके किसी वीडियो को प्ले करके देख रहे हैं तो देखिए वीडियो के नीचे ये रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, यहाँ पे क्लिक करके इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और यहाँ पे क्लिक करके वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि लर्न इन एच जी का वीडियो ट्यूटोरियल आपको कैसा लग रहा है। और अगर आप किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, उसके ऊपर भी मैं आपको वीडियो बना के दे दूंगा। सब्सक्राइब करने से क्या होगा, जब भी कोई नया वीडियो इस पे अपलोड किया जाएगा या डाला जाएगा तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मेल द्वारा प्राप्त हो जाएगी। देखते रहिए लर्न इन एच और सीखते रहिए। धन्यवाद, थैंक यू।